दोस्तो ये है देशी लुपिया और ये देशी लुपिया का भी वही कारेक्रेम है जैसा हमारा नॉर्मल था ये एक बहुत जबरदस चीज है जैसे इसमें जो फूल होते हैं ये फूल ही ये लुपिया बनाते है फाइनली पहले फूल निकलता है उसके बाद फल निकलता है अब यह फूल जो है जब यह मुर्जा जाता है तो यह अपने आप गिर जाता है और इस तरह की लोबिया निकलती है जो पतली वाली लगी यह इस तरह की और फिर धीरे यही इस तरह की हो जाती है इस तरह की मोटी हो जाती है तो ये लुबिया का पेंड है देशी और इसका स्वाध जो है कच्छा क्योंकि अभी मैंने तोड़ के खाया था तो इसका स्वाध बहुत जबरदस है बढ़िया स्वाध है और जो हाइब्रिड की लुबिया होती है वो बहुत लंबी-लंबी होती है और उसको जब आप खाते हैं तो ऐसा लगता है कि पानी भरा हुआ है उसके अंदर बलकि इसके अंदर इसका टेस्ट और उसका टेस्ट बहुत डिफरेंस है दोनों में यह लुबिया जो है इसकी लेंथ जो है बहुत लंबी नहीं होगी इसकी लंबा इतनी रहेगी ना थोड़ी बहुत बाड़ जा रहेगी मगर हाइब्रिड लोबिया बहुत लंबी होगी